आपने पंडित रामा कृष्णा और उनके परिवार को उस अधी के छोट देनी पंडित रामा कृष्णा की इस दृष्टा कर दंद इने मिलना चाहिए यह दर्बार से ही नहीं इने विजे नगर संपराज्य से निश्कासित कर देना चाहिए अचारे का कतन एकदम सत्य है महाराज मुझे आपचारिक रूप से निश्कासित किया जाए ताकि मैं विजे नगर त्याप कर पुने अपने गाउं तेनाली लोट सको अब हमें विजे नगर में रहने का और मुझे इस दर्बार में आने का कोई अधिकार नहीं है महाराज हम आज ही प्रस्थान कर जाएंगे आग्या दे गुरुजी अध्यता चला ही दिया अपने अपना ब्रहमास्त्र मानगे गुरुजी आपकी बुद्धी को आज तो तेरा स्थान ग्रण नहीं कर पाया रामा और अब तो तुम चाही रहे हो अब ये बद मेरा होगा कोई नहीं रोक पाएगा मुझे महारानी चिन्ना देवी आपने हमसे असत्य कहा क्यों आपने दर्बार में सभी के समक्ष ऐसा कहा कि आपने उस चोर को नहीं देखा था पन्तु जब आप ये कह रही थी तब आपके त्रिष्टी जुकी हुई थी और इस समय भी आपके नेत्रब भूमी को निहार रहे हैं महारानी चिन्ना देवी हम यहाँ पर महराज कृष्ण देव राय बनकर नहीं आपके पती प्रिष्ण देव राय बनकर उपस्ते थे आपके समक्ष पताईए पताईए सत्की क्या है आप किसे सुरक्षित करने का प्रयास कर रही थी हम जानना चाहते हैं आपको स्वामी हमें आपका ताद परी क्या है आपको सभी प्रकरण अधूरे द्रश्टिगत हो रहे हैं स्वामी आप पून्सत नहीं देख पा रहे हैं हमें प्रसंवता है कि एक पती की रूप में आपने हमारी नेत्रों की मेरा समझ रहा परांत तु एक राजा होने के नाते आपके राज़े में जो अनाचाथ हो रहा है वो आप क्यों नहीं देख पा रहे हैं जाने का मन नहीं कर रहा मन लग जया है यहां कोई बात नहीं अमा पहले भी तो तेनाली गाउ में ही रहते थे कुन्हें मन लग जाएगा मामंद्री जी आज राज दर्वार में जो कुछ भी खटित हुआ उस पूरे प्रकरण में कुछ तो है जो हम चिन्हित नहीं कर पा रहे हैं कुछ तो ऐसा है जो हमारी दृष्टी से परे हैं महाराज हमें भी ऐसा ही प्रतित होता है परन्तु क्या ये समझ में नहीं आ रहा है जिस प्रकार से पंडित रामकृष्ण और महाराणी चिन्ना देवी ने पंडित रामकृष्ण अब पंडित रामकृष्ण के द्रश्टिकोंड से विचार करने का प्रयास कीजिए पंडित रामकृष्ण अब महाराणी चिन्ना देवी का बचाव कर रहे थे और महाराणी चिन्ना देवी इसी चोर को बचाने का प्रयास कर रही थी इसका अर्थ क्या हुआ महाराज कुछ तो रहस्य है क्योंकि हमें ये विश्वास है कि महारानी चिन्ना देवी कभी भी कुछ अनुचित नहीं कर सकती इसका अर्थ ये है कि चोर जो भी कुछ कर रहा है वो अनुचित नहीं कर रहा है आज महारानी चिन्ना देवी ने हम पर हमारी प्रजा की प्रती हमारे कर्दव्यों हमारे उत्तर दाइत्मों के उपर प्रश्ण चिन्ना उठाया माहमंत्री जी महाराज इस विशे में हमें गंभीर्दा से विचारना होगा हम तो चाते हैं कि आप स्वयम जाए और इस गुठी को सुल जाएं और इस खटना से संबंदित प्रतियक व्यक्ति को हमारे समख्ष प्रस्तुत कीजिए इस प्रकरण को हम स्वयम सुल जाएंगे हुनने सारा समान बान लिया है हार तो गया है साथ में घर भी चलागी विराश ना हो शार्था वाँ पर विश्वास रखो ऐसे भी वो हार तुम्हें महारानी चिन्ना देवी ने दिया था चला गया सो चला गया मैं तुम्हें दूसरा हार ला कर दूंगा क्या चलो जमान उठाओ और चलो एक्षण रुकिए अभी कुछ लाना शेश है अभी लाते हैं अरे यह रहे गया था आभशक है अब एक्षण और एक और चीज है जो हम बूल गए अभी लेकर आते हैं तो तुम पूरा घर बांद कर साथ में ले चलो इससे पूर्ग के पंडित रामकृष्ण विजयनगर राज्या से प्रस्थान करें हमें इस घुत्ती का हल महराज के समक्ष प्रस्थूत करना ही होगा तुम बहाँ देखो तुम बहाँ देखो यहां चोरी के आभुषण कौन रखता है शमा करें हमें तो ग्यात नहीं है यहां चोरी के आभुषण कौन खरिदता है शमा करें हमें ग्यात नहीं है प्रणाम मंत्री वर क्या आप किसी ऐसे व्यक्ति को जानते हैं जो चोरी के आभुशन खरिदता या बेशता हो। छमा करें, हमें इस बात का ज्यात नहीं है। महामंत्री जी आप क्या आप किसी ऐसे व्यक्ति को जानते हैं जो सोने के आभुशन खरिदता या बेशता है। एक ही स्वणकार है जो इस प्रकार के आभुसण खरीदता है कौन है वो वहाँ कि महामंति जी आप महाराज ये सिद्दम शेटी है हमारे विजयनगर का एक स्वणका हमें हमारे गुप्चरों से ये सूचना मिली है कि इसने एक संदिक द्व्यक्ति से नौलक्खा हार खरीदा शमा करें महाराज मुझसे बूल हो गए मैं लालच में फस गया था महाराज मुझे ये ग्यात नहीं था कि यहार चोरी का था क्या आपको ये ग्यात है कि वो हार आपको किसने उपलप्त करवाया था क्या उससे परिजित हैं आप जी महराज, वे हनुमान मंदिर के पुजारी हैं और अनाथ बच्चों का आत्स्रम चलाते हैं। उन्होंने ही मुझे वो हार लागर दिया था। महराज, मैंने कोई चोरी नहीं की। मैंने वो हार अनाथाले के डान पातर में एक सचन पुरुष को भेट सोरूप डालते हुए देखा था महराज। महराज, अनाथाले की आर्थिक हिस्तिती बहुत ही दैनियती। बच्चों के लिए भोजन की विवस्ता करना बहुत कटिन हो रहा था महराज। मैंने वो हार बेचकर बच्चों के लिए भोजन की विवस्ता करने के लिए सुचा महराज। क्या आपने उस चोर को देखा था अथा उस व्यक्ति ने जिसने वो हार आपके दान पात्र में डाला था जी महराजी बताए कौन है वो देश्टी मामंत्री जी भाराज तरबारा उजित कीजिए शान्त हो जाव अमा, मत रो अरे यह तो प्रसंदता का प्रसंग है कि इतने वर्षूं के पश्चाथ हमें पुने अपने गाओं तेनाली जाने का मौका मिल रहा है हां चलो उठो, उठो, उठो उठालो अरे अब क्या उठाना सेश है अपना समान उठालो और चलो, हमने भोजन के साथ अचार भी रख लिया है, रास्ते में खाने को रुचिकर बनाने में काम आएगा चलो अमा, चलो रुक जाए, आप लोग इस तरह से नहीं जा सकती, क्यों नहीं जा सकते, महराज ने आदेश दिया है कि आप सभी को तरवार में उपस्थित होना है, पंडित रामा कृष्णा आप अपने साथ वो नौलखा हार भी लेके चलिए, जिसके लिए अपने दावा किया था, कि वो और आपके पास है, महराज का अदेश होगा! तो फिर फ्रसा रामा, अम हार कहा कहा से लाएगा? प्रवादानी देवी को भेट करने की उजना थी हमारे गुरुजी को प्रतीत होता है कि आपके भाद्य में लिखा है यही सुना सुना दरबार ना कि सुदामनी देवी का प्यार जैसे ही तरबार समप्त होगा मंत्री महोदे आकास्मिक रूप से महारास दवारा दरवार आयाच्वित करने का क्या प्रविजन हो सकता है भाईर रखिये सब कुछ पष्ट हो जाएगा पहले पंडित रामकृष्ण को दरवार में पाले जीगे पंडित रामकृष्णा उपस्तित हो जाए हम समझे नहीं ग जीट रामकृष्णा तो कब का प्रस्थान कर चुकी अब तक तो अपने परिवार के साथ तेनली गव पहुच चुकी होंगे अच्छ पका पका ये लिजे वो पस्तित हो गए महराज कृष्ण देवराय पदार रहे हैं महराज कृष्ण देवराय की महराज कृष्ण देवराय की गतकई दिवसों से हमारे दर्बार में बहुत कुछ घटिद हो रहा है कुछ व्यक्ति है इस दर्बार में जो हम से असत्य कह रहे हैं और कुछ व्यक्ति है जो निरंदर हम से कुछ चिपाने का प्रयास कर रहे हैं परन्तु गदा चिको ये भूल रहे हैं कि उनके समक्ष विजयनगर राजे के समराद कृष्ण देव राय है तो आज इस दर्बार में नौलखे हार की चोरी की गुत्थी सुलजाई जाएगी उसका निराकरन तो हो चुका है महाराज अब पंडित रामा अकिष्णा ने इस बात को स्विम सुईकार कर लिया है कि हार चूरी हुआ ही नहीं है तो जी परन्तु महाराज मंत्रिवार महाराज सिपाईयो रफ्तुत करो उने स्वाविनाथ अब दर्बार को घटना करम बताओगे राजय की और से जोराशी आपको अनाद बच्चों के पालन पोशन के लिए दी जाती है वो बच्चों तक यह नहीं पहुँचती है हम एक शमा कर दीजे महराश हम एक शमा कर दीजे हम से बहुत गोर अपराद हो गया है महराज महराज, महराशी तो अपके व्यक्तिकत कारिय और स्वार्थपूर्ती हेतु आपने उप्योग कर ली और उन लाचार बच्चों को भूग का सामना करने के लिए छोड़ दिया हूँ अपराद नहीं, गोर्द पाप हुआ है और इस पाप का प्राश्चित आपको करना होगा मामंत्री जी, महराज इन्हें आजिवन कारावास पे डाल दिया जाए तकि आज के पश्याद कोई भी अनात बच्चों के मुख से निवाला छीनने का दुछ साहस ना कर सके है ले जाए इन्हे परन्तु महराज प्रश्ण अभी भी वही का मही है इस सारे प्रकरण का पंडित रामकृष्णा के घर पे हुई चोरी से क्या संबंद है महराज अब जी गुरूवर अबश्यम बोली धन्यवाद महराज हम यह कहना चाह रहे थे कि फूर में पंडित रामकृष्णा इस्विकार कर चुके हैं क्योंकि यहां को चूरी हुई नहीं पंडित रामकृष्णा तो आपके अनुसार आपके घर पे चूरी हुई ही नहीं है अर्थात वो हार वो नौ लखा हार अभी आपके पास सोना चाहिए पंडित रामकृष्णा दिखाए वो हार हमें मालाच वो हार तो मेरे पास नहीं है वो गुंडपे के पास है क्यों रे गुंडपे तू वो हार घर पे भूला है ना जा लेकर आभी गलते लेओ, पलार गल में केते प्लापत होगा, वो तो तोली हो गया न, तोलो ते ले गया चोर ले गया है उसे, असाथ पंडित रामकृष्णा, आपने हमसे इस फरे दरवार में जूट बोला अत्यानत, दुरलब दृष्णा है यह, प्रतनता हुए पंडित रामकृष्णा, आपको इस प्रकार अच्कत आते हुए प्रमित होते हुए देखकर पंडित रामग्रिश्ना सत्यस्तापित करने का समय आ गया है बताएए आर की चूरी हुई थी या नहीं? हाँ माराज चूरी हुई है चूरी तो हुई थी मारा ने चिना देवी अब आप हमें बताएए कि आपने उस चूर को देखा था या नहीं? जी माराज देखा है अथ्थ आपने चूर को देखा है तो बताएए भेलो बताएए इस सबाको की वो चूर कौन है उसका नाम है ये सथ है माराज उसी नहीं वो नौलखा हर अनाथा लेके दान पातर में डाला था सिदम शेटी भी वहीं उपस सिति माराज तानिको ले आ उसे जोल विश्वनाथ है विश्वनाथ का कथन है कि गोड़ा गाड़ी वाले प्रसाद ने उनकी समय पर सहायता नहीं की जिसके कारण उनकी पत्नी को प्रसव में अतियाधिक पीड़ा हुई और विश्वनाथ को आवश्शक्ता से अधिक धन जी रहतरना पड़ा चुमा करें महाराज ये चोरी मैंने किये पंडीत रामा कृष्णा के घर से वो नौलाखाहार मैंने चुराया यही सत्य महाराज मैं अना थाले की बच्चों को भूख से पिडित नहीं देख पाए उनकी भूख मिटाने का मेरे पास कोई और साधन नहीं ता महाराज इसलिए मैंने ये पाप किया महाराज ये इस सब क्या उल्टा पूल्टा हो रहा है कभी चोरी हुई कभी चोरी नहीं हुई और फिर अपरादी की स्विकारोकती अब आमें तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है हम आपको समझाते हैं गुरुवर समस्त घटा क्रम जी महाराज पंडित रामकृष्ण के निवास से विश्वनात ने उस नौलख के हार की चोरी की वो हार चोरी करके जब वो भाग रहे थे तब महारानी चिन्ना देवी ने उन्हें देखिया परंट जब उन्होंने इसका पीछा किया, तब उन्होंने देखा कि विश्वनात ने वो हार अनाथा लई की दान पीटी में डाल दिया। और तब महाराने चिन्ना देवी का रदय पिगल गया। और उन्होंने सोचा कि विश्वनात की रक्षा की जाए। इसी हेतू वो रात दर्बार में चुप रही। पंडित रामकृष्णा महाराने चिन्ना देवी के सम्मान उनके गरिमा की रक्षा करना चाते थे। और इसलिए पंडित रामकृष्णा ने भरी सवा में हमसे जूट बोला कि हार की चोरी हुई ही नहीं। किया पंडित रामकृष्णा ऐसा ही हुआ था ना? हाँ महाराच。 परंतु अब प्रश्ण यह है कि महाराने चिन्ना देवी पंडित रामकृष्णा और विश्वरात्ने जो कुछ भी किया वो उचित है या अनुचित? तीनों ने अन्युचितिया महाराज। तीनों ने अपराद और अपरादी की रक्षा करने का प्रयास किया। अपराद से बड़ा अपराद उसे चिफाना है। अतहा तीनों ही दंड के पात रहें। उने दंड मिलना चाहिए। महराज जब से भूजी को उसके पालन कटने वाले माता-पिता से प्रिथक किया गया है तब से लेकर अब तक इसका शरीष तेज जोर से तप रहा है इसने भोजन का भी त्याग कर दिया और निद्रा में भी जिसे ये अपने माता-पिता मानता है बस उन्ही का नाब लेकर बड़बडाता रहता है महाराज पंडित रामकृष्ण का कथन सत्य था इसलिए हम अपने भुजी को पुना उसके पालन करने वाली मा भारगवी देवी और पिता शशिकांग को सौब देना चाहते हैं पंडित रामकृष्णा महाराज सही गलत का निर्णे तो मनुष्य की भावना पर निर्भर करता है भगवान शिक्रिष्ण ने अर्जुन को अपने गुरु दोनाचार एवं पिता माभीश्म पर तीरों से प्रहार करने का निर्देश दिया था क्योंकि वो गुरुक्षेत्र एक धर्म युद्ध था शास्त्रों में इस बात का उलेक अवश्य है कि पिता एवं गुरु की हत्या अधर्म है किन्तु गुरु दोनाचार एवं पिता माभीश्म दोनों ही अन्याय और अधर्म के पक्ष में युद्ध रत्य इसलिए शास्त्रों में ये भी लिखा है कि यदि परिस्थीतियों के अनुरूप निर्ने लेना पड़े तो पाप और अधर्म भी धर्म हो जाता है यदि उद्धेश्य सही हो महराज तो चोरी को चोरी नहीं कहा जा सकता क्योंकि वहां बच्चे भूख से व्याकुल थे इसलिए विश्वनात ने जो कुछ भी किया वो उचित किया और महरानी ने विश्वनात की स्टुदक्षा करके उचित किया इसलिए ये आपके दंड के नहीं पुरसकार के योगे है महराज और उस दिन भी विश्वनात की पतनी जब प्रसव पीड़ा से पीड़ित थी प्रसाद को वो घोड़ा गाड़ी अवश्य रोकनी चाहिए थी आपकी समस्या ये है कलूरी जी कि आप नियमों को कुछ अधिक महत्व देते हैं जबकि नियमों का उद्देश्य भी सत्य का परिपालन हैं न्याय में भावना भी समाई होनी चाहिए निर्णय लेते समय बुद्धी के साथ साथ रिदय अर्थाथ भावना का समायोजन भी आवश्यक है तभी सही नियाय होगा सही निर्णय होगा आराज मेरे विचार से एक अच्छे सलाकार के लिए इस प्रकार की सोच आवश्यक है अग्या दे पंडित रामक्रिष्णा जाना जाते हैं पर लितना मक्रिष्णा जाइए अवश्य प्रस्तान कीजिया परन्तु स्परन रहे कि आपके वल हमें और इस राज सभा को त्याग कर नहीं जा रहे हैं अभी तू विजे नगर के प्रति अपने कर्तव्यों को त्याग कर जा रहे हैं विजे नगर के हर उस नागरिक को जिसके लिए अब आप न्याय और आशा का प्रति रूप बन चुके हैं उन्हें त्याग कर जा रहे हैं बहुत मानती हैं हमारी जंत आपको आपके प्रतियक निरने का सम्मान करती हैं वो और हम भी हम भी करते हैं आपके निरने का सम्मान इसलिए आज भी यदि आप यहां से जाने का निरने लेते हैं तो हम उसका भी सम्मान करेंगे अजय आपके तो हमने भी आपके लेते हैं वानने प्रत पात्तिन आपके यहांस अजयोग कर दो मनें आपके यहांस जाने जापके आपके आपके यहांस अजदो आद पत्पत पर दितरामक्रिष्न मैं आद पत्पत आद पत्पत यह सब तो ठीक है परन्तु हमारे हार का क्या वो तो गया ना जी शार्दा देवी यह तो अत्यांत उप्युक्त प्रश्न है शिद्दम शिटी जी महराज वो हार कहा है किसे विक्रे किया आप्ने महराज वो गुरुवर तथा चारे जी है जिन्होंने मुझसे वो हार क्रे किया था हाँ महाराज हमें ग्याति ने था कि वहार चोरी का हम निर्दोष है महाराज वह प्रियोजन से हमने आज तक हमको हमारा कहने का तात परिया है कि आपकी गुरुमाता को कभी कुई उपार निदिया तो इसी प्रियोजन से हमने ये विचार किया कि हम इस हार को क्राय कर लेते हैं उन्हें प्रेट करने के लिए अद्वत खुर्वा अद्वत विचा था परन्तों वो हार है कहां अईयो खुरुवर यही तो है यही है अमारा नौलखा हार गुरुवर यह नौलखा हार आप पर अत्यां सुषोभित हो रहा है परन्तु आमारे विज़ार से कि हार चारता देवी को दे देना चाहिए अबश्य अबश्य यह शार्दा थी धन्यवाद गुरुवर शार्दा गुरुवर को भी दन्यवाद कहो दन्यवाद गुरुवर स्वागत स्वागत अरे क्या गुरुवर इस हार का मूल यह तो आपने चुकाया और पंडित रामकृष्णा हार भी ले गया माराज पंडित रामकृष्णा बालिक आलम बुद्धी मान तो थे ही परंतु आज भी उनकी बुद्धी का लोहा सब मान थे शास्त्रों का ज्यान भले ही हम दोनों को क्यो ना हो परंतु उनमें दिये गए निर्देशों का बालन सही प्रकार से कैसे रो यह केबल तुम जानते हैं प्रजा के हित का संपूर ध्यान केबल तुम रख सकते हो दर्बार में प्रमुक्ष सलाकार का उचित अधिकारी कोई है तो वो मैं नहीं केबल तुम इश्वर से प्रातना करता हूं कि भवेश्य में कभी तुम्हारे या महराज के काम आ सको कलूरी बाले काल में अथ्वा अभी भी जाने अंजाने में मुझ से कोई भी भूल हो गई हो मैं उसके लिए रिदय से ख्षमा मांता हूं जे ख्षमा कर दो पंडित रामकृष्णा आपने पुरा एक बार ये सिद्ध कर दिया है कि बुद्धी मता एवं चातुरियों में आपका कोई सानी नहीं और कलूरी दिंकर जी कम से कम इस बार तो हम आपके सुजाव से सहमत है कि पंडित रामा ही इस पत के योग्या है सवारेन मिले कांस्य के भाव महंगा सामान सस्ता ले जाओ ले जाईए ले जाईए कोडियों के दाम ले जाईए ले जाओ ले जाओ ले जाओ कोडियों के भाव ले जाओ यह वहाँ क्या हो रहा है चल जाकर देखते हैं क्या हो रहा है हाँ मार चलो भाईया यह सारा समान इतना सस्ता कैसे क्या है, न में अपनी दुकान बंद करके दूसरे गाउं जा रहा हूं कौडियों के बाउं ले जायं। गौरुजी, गौरुजी, कितना सश्त अमान है, कितने प्रजाजन है, टूट पडे है लगता है बो सस्ता सामान मिल रहा है, गौरुजी ठोड़े, किए कर लएगें! ठाणी हो जिए पॉरयों के दान मुखा दाम। मेंगा माल है... वारे रिज्मौरदे, कामे मारेे... मारे रिज्मौरे! ब्रणाम गुरुदे! ब्रणाम! आपढ़े लीजीए! और एक... सुदालें... वारे डोणी.. गुरुजे, आप ये भॉंपु भॉंपु ले लेजे गुरुजे ले ले जे... आपको ग्यात नही है जब फ 이야기 ह्यारी न सबते है तो गदे गोडे बेच की सोजाते है आप इसे बेच एवें शी बजाएएंगे और आप सगंता से होडे जाएंगे लेली जूनाखनी उचित है उचित है उचित वस्तू प्रतीत होती है एव्यपारी ये बॉंबु दिखाओ अवश्य इतने मुद्रा का है ये एक कांसिय की मुद्रा का है कुरसी? अम्मा हमारे पास कितनी सारी कुरसीया अमना ये तक्या ले लेते बहुत सारे तक्या है रामा दिन भर सोता रहता है ये तो कहती हूँ घर से सारे तक्या निकालकर भार भैख देते ना रहेगा बास ना बढ़जेगी बासरी अम्मा बासरी बासरी ले लेते है करन तो बासरी बजाएगा कौर वो बातुरी देखें कि अभी ले लेते, बातुरी कितनी है, ये बातुरी एक कास्यम मुद्रा का है, दे दी जे, पुश्य, अग और कुछ चाहिए आपको, ये अपारी, हम भी किराख हैं, हमारी और ध्यान दीजे, शमा गुरुवर, जी बताईए, वो दिखाई हैं, ये देखें गुरुवर, अरे, दनी मनी, जी गुरुजी, तुम क्याते हो ना, कि तुम्हे सदाएव, मुद्मी परसोना पड़ता है, हम ये, तुम्हारे लिए क्रेकर, गुरुदेव, बड़ी किरभा हैं आपकी, आप हमारे कितना देहां दखें गुरुजी, है ना, ले ले ये लिए, ये लिए, ये लो, एक, कासे की मुद्रा है, किंतु गुरुदेव, इसका मूल्य पांच चांदी की मुद्रा है, पांच चांदी की मुद्रा? इसे रखिया, हमें ये लेना है, परंतु गुरुदेव, इसका मूल्य पांच चांदी की मुद्रा ही है, ये अधिक मुद्यवान है तो हमें ये नहीं चाहिए है हारी मुद्रा दो हाँ हाँ धोलक चाहिए पालना अरे तो अमा हम पाल में का करेंगी क्या आती चल के काम है अमाँ हमें यह पालना बहुत अच्छा लगा हम इसे लिए ना चाहिए दूरोजी यह पालना क्यों खरिदना चाहते इसका क्या कर रहे आपको क्या हना कि हमारी जो खड़ाओ है उपलंके नीचे चले जाती है और तुम उपस्तित होते नहीं तो हमें खड़ाओं उठाने के जूखना पड़ता है हम जूखते हैं तो हमारी कमर में पिड़ा हो जाती है तो हम अपनी खड़ाओं इस पाल नीव रहे और हां हमारी अनुपस्तितीमे यदि तुमारा मन करें, हमारी सिवा करने का, तुमारी घुछाओं को झुला-चुला दिया करना है बəपारी ये लाइ एृट लाहियो पाला हमें दीजाए हम लेना चाहेंगे जी गुरवर ये पालना हमें चाहिए हम, हम, हम लेंगे अरे, हम लेंगे, देखे, इस पालने की सर्व प्रथम मांग, हमने की है, पालना हमें मिलना चाहिए, हम लेंगे, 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 अच्छा ठीक, जो इस काथिक मुले देगा जे पालना मुझे को है हम इस पालने की दो कासर मुद्रा देंगे हम यह दिन देंगे हम चार देंगे हम छे देंगे साब देंगे वर दे, अलगु मुल्लिक, बढ़ाते जाएं पीछे कदाब के मुटदियेगा इस समय संपोन विजयनगर की दुष्टी आप पर ही है कि आपकी सम्मान का प्रश्ण है, Guruji मुडा पढ़ाते जाहें, पढ़ाते जाहें, पढ़ाते जाहें, Guruji दस कासितन मुद्राएं हम पंद्रा देंगे एक स्वर्न मुद्रा हम दो स्वर्न मुद्राएं देंगे हम, हम दस स्वर्न मुद्राएं देंगे तो हम बढ़ाए, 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 बढ़ाए उठालो, उठालो क्या उठालो ये पाल्ला उठालो और इन्हें दे दो हम पीच्छे हादे हमें नएँ जालेए अझाय हाद लाइए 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 एपारी जी लाइए लीजी ये अखहाईऊ वर ठै לסवर आहां हाथ लगाएए हाहा गाएँ हाहा को म द्य ओंधम जारह सिर्ड अढ़ खाया, वो पालना दिखाए, वो कितने का है? वो पालना, उसका मूल्य है एक कांस्य की मुदरा बस, दे दी उचे भाई, समाल के रखो, एकदम समाल के, बार ही थोड़ा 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 वो पालना, पालना ये कांस्य की मुदरा में दे दिया? गुरुवर, मेरे पास तो और भी पालने हैं आप चाहे तो ले सकते हैं रामसे गसे सुन मुदरा गुरुवर, मैं तो आप से यही कहने का प्रयत्न कर रहा था किन्तु आप थे कि मुल्य बढ़ाते ही जा रहे थे अरे वाशार्दा, पालना या बात है? आमें भी बताओ, कोई शुबसमाचार है? राधा नाचेगी? अम्मा आज क्यों राधा नाचेगी? नहीं, अम्मा कह रही है, कोई शुबसमाचार नहीं है होगा भी कैसे, रामा दिन भर दर्बार में रहता है और वापस आकर निढाल होकर सो जाता है जी अम्मा, महराज आपके पुत्र पर बहुत विश्वास करते हैं, इसलिए तो महतोपूर राजिकार उनी को सौपते हैं आपका कथन सत्य है, परन्तो अगर ऐसा ही चलता रहा, तो हम तो अम्मा ही रह जाएंगे दादी अम्मा तो कभी नहीं बन पाएंगे अम्मा अम्मा चिंतित ना हो, हमारे पास इसका अकजूक उपाय है अपा गंगो गहेंची सित्धियोगी है करते बस हम भी पुत्र प्राप्ती है तो उनके पास उपीता लेने गए थे अकर आप दोलों सिहमत हो, तो हम आपको उनके समख्ष नेकर चल सकते हैं और यह इसकी दंडा लेका क्यों आ रही है तरही ऐसा तो नहीं है कि हमारा भेज खूल गया हो और यह दंडा में तभीत इंगल ला रही हू गवड़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़ बाबा, हमेश मार्थ! अंकर यामी! हमोने मन की बातकर ली! यह कहने तो हम आयते, अब हमेश हमाप कर दीजे. अचिर वाज है, बाबा समस्कारी है, मन की बाद जान देते हैं, बाबा ये भी जान से है कि तुम क्या कहना चाहती हो, लेकिन तो खुद कहो, मन को शांसी मिलेगी बाबा, आपने जो बर्दान से रूप आँको पपीता दिया था, वो हम बलकत की ब्रिक्ष के नीचे नहीं रख पाए, वो हागतरातरी हमारे प्रभू साधनाव में लिए थे, सो घर ही नहीं आए, अज अच्छी में तारे फूर कर लो, उत्तम परडाम मिलेगा, अश्र यह भी अपने पती से केके बंगत के व्रिक्ष नीचे उसको रखवा कर पुत्र रतन की प्राप्ति कर सकें, इन्हें? इन्हें, हमें पपीता तो समाब थो जुका है, यह अनानास ले लो क्या इस अनानास से मेरी बहू को पुत्र की प्राप्ति होगी? तुम्हारे बहू, लेकित तुमका खुद अभी आलपाई हो ने ने, वह अभाम नहीं, अम्मा कह रही है लेकिन कहतो आप रही है, यह तो मौन खड़ी है हाँ, इन्होंने मौन द्धारन किया है, यह संकेत देती है, हम अनुवाद करते है अम्मा पूछ रही है, कि क्या इस अनानास से, हमारे आंगन में बालत की किलकारिया गुझेंगे डंडं, डंडं, डंडंडं औरता के, हलापके जी, पिरहन करो अशिरवाद अशिरवाद है, अशिरवाद है आशिरवाद अशिरवाद ए मंतर यामी है तुमारे हेड़ै की बात पड़ा लेते हैं आपको अपने पती के रूप में पाकर हम धन् fett कौनसी बात पढ़ ली वरॉन बाला हमें भी बताए है अधently नरी हमेंब बालगने चाहिए जी? धनी मनी है ना, Guru माता! हम भी तो आपके पुत्तर जैसे हैं, ना? औरहे मुर्फो! वो मुर्ष्ये के बालग की बारता कर रही है! गढ़े की नहीं? नहीं अगरो माता! हभाँ, Guru जी, क्या क्या चाहरे है? नहीं, नहीं, तुम दोनों भी हमारे पुत्तर की तरह ही हो! परन्तु हमें हमारे पुत्तर चाहिए! एटे ना कही है, Guru माता! गुरुदी का पुत्तर? ऐसे भी धरती पे पापका बहुत बोज हो चुका है, Guru माता! चौँ! बहार निकलो दोनों! हम कहारे हैं बहार निकलो दोनों! जा रहे जा रहे जा रहे! और सम्पोर्न रातनी बहार बैल करता रहे गिनो! और सुनो! संख्या में आटोपी हुई, तो बन सुरूप तुमें देल में देल दिखाई तुमें! देल! अःव! परुन माला क्या हुआ? सोचिए स्वामी, आपकी जाने के बश्जात हमारा क्या होगा? हम किसके सारे जीवेत रहेंगे? आपके जाने के बाद आपकी कोई निशानी तो होनी चाहिए ना? हम कहां जा रहे हैं? आप भेजना कहां चाहिए हैं? Heey! अछा डेखे, आपको पुतरचाहिए! शाम रहे हैं। मुचाहिवा जाने बश्चाहिए आप बस एक पपीता शम्शान के पास अले बर्गत के बरेक्शे नीचे रखाईए तो ने पुत्र की प्राप्ती हो जाएगी हे भगवान ये सब अन्रिश्वास है वरुन्बाला हम न जाने कितने लोगों को ऐसे फल देकर निखावार केने के ताल पड़े है लोगों को ऐसे फल लेकर मुर्ख बंते देख चुके हैं हम ऐसा नहीं होता है हट आप किजी स्वामी अनता हम अपते पैठेंगे क्या हट करेंगी आप बश्चा काव सलूप आपको एक आपक पपीता खाना होगा नहीं हम लेके जाएंगे यह तो महातर छोटा सा कारे है लाइए अपना परम प्रिये पवित्र पपीता हमें दीचे हमें आपसे यहीं अपनी इक्षैती स्वामी हम आपके पुजंगी में विस्ता कर देते हैं हाँ दीची दीची ज़ी पल रखने से पुत्र पराफ्त होते हैं तो हमारे पीछे ही बागीचे में पुत्री पुत्र पगट हो रहे होते हैं मुल्ख मुझे पता है तो यहीं कहीं छिपा है एक बार सामने हाँ फिर मैं तुझे लड्डू खिलाता हूँ जाड़ा लड्डू कहा है पर तुम दोनों ऐसी क्या खरीदारी कर रही थी कि संध्याकाल हो गई पता है कितनी भूख लगी है मुझे हमारा संध्यी सही निकला हमारी अनुपस्तिती में आप लड्डू चुदाने का प्रयास कर रहे थे आपने घर में कोई चूरी नहीं करता हां खीन के खा लेता है चुबकर खीन के खा लेता है और यह किसने बेज़े यह मैंने अर्थात अम्मा ने मैंने कौन सी भूल कौन सी तुटी कर दी जिसका इतना बड़ा दंड दे रहा है तू वैसे सच कहूं तो तुटीयां तो बहुत की है तुमतीनों ने एक तुटी तो इसने अभी अभी की है मुझे लड़ू नहीं खाने दिया और यदि गर्मा करने बैठूना अम्मा तो कई दिवस निकल जाएंगे प्रंतु क्या है के मैंने तुम तिनों को ख्षामा कर दिया तब जल्दी से भोजन परोसो बड़ी भूक लगी है उठा लो हाथों पहले परोसोगी तो उठाओंगा ना मा लाठी उठा लो यह क्या है पुष्पक विमान है अभी अभी हवा में उड़कर लंका पुरी जाएगा अरे यह कैसा प्रस्तिय है यह क्या है कोई बालक भी बता देगा यह बच्चों का पालना है पालना है परें तू बालक कहा है बालक यह क्या रहा गधे के रूप में गुंडपा पुलुत मैं पुलुत जल पुलूशू इस आंगन में वह भी बालक की किन्वारिया गुंचेंगी देवी अमेश्वरी बच्चे तो भगवार की दिन होते हैं जब मा की मा की कृपा होगी तो बच्चे अपने आप जाएंगे परतालाब मत कर उससे कुछ नहीं होगा इसलिए मैंने दूसरा उपाई ढूण लिया है कैसा उपाई ओ अभी नहीं अम्मा भूजन के पश्चात खाऊंगा इससे खाना नहीं है रख कर आना है बर्गर के प्रिक्ष के नीचे बाबा गंबु गहन का दिया हुआ इस अनानास के चिलके में कांटे होते हैं बालक नहीं अरे अनानास और बालक का क्या सम्द्ध और ये गंगु गहन कौन है वाबा गंगु गहन तू फल खा व्रिक्ष मत किर इसे बर्गत के व्रिक्ष के नीचे जाकर रख कर आई परिणाम अपने आप आजाएगा बाबा गंगु गहन का वर्दान कभी खाली नहीं जाता बहुत पहुच्चे उड़े हैं वह हां पहुच्चे भी तो होंगी तभी तो अनानास में से बालक उत्पन कर रहे हैं परंतो अमा आसपास कोई बर्गत का व्रिक्ष है नहीं जहने दो है शंट मीजान के पास वर्गत का व्रिक्ष है तू अर्ध रात्री वहां जा कर इसे रखते हैं ने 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 अमा संच शंच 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 और द्राती में, रे, आने वाले इस बालक की कारण, अपने इस बालक की जान खत्रे में क्यों डाल रही हो, में, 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 में शम्शान नहीं जाऊंगा न, नहीं जाऊंगा न, नहीं बोल रही है, तुछी जाना पड़ेगा, मैं देखते हूं कैसे नहीं जाएगा तु, अम्मा, हम में रिखते हैं कैसे ने जाते हैं उठा लो हाँ शार्दा, मैं वही कहे रहा हूँ यदि शम्षान चल गया तो इस वर उठा लेंगे मुझे हाँ, बहुता बाद में होगा पहले ये उठा लो और जा कर रखकर आप इसे संभाल कर रखना खोना मत ये बंदू रामा, ये तो गहन समस्या है गहन नहीं बंदू गंगु गहन, गंगु गहन समस्या है ये समस्या हमेशा तुझ पर ही क्यों आती है आई नहीं है ये दि अर्द रात्री इस अनानास को वद्वत के विख्ष के नीचे नहीं रखा तो समस्य आई ए बंदू अधरी मैं हूँ बंदू, शॉन्त्रे तो वैसे भे भी तो रखाऊ कम से कम तू तो शॉन्त्रे ए बंदू बैबीत मतो, पास में शम्शान है न, कोई भूत उठोगा शॉन्त्रे, भूत नहीं, भूत नाथ है, वो देख कि कम सब्सक्री ए इन करें अधरी, जाखाए, पर आए शॉन्त्रे बंडी द्रामकिश्ना, यहां क्या कर रहे हो? कमान, मैं नहीं तू हाँ, वो मैं.. निद्रा नहीं आ रहे थी, दुरूवर तो तो सोचा कि ब्रहुन कर लूँ ब्रहुन करने चलाया अबस यसे, इस्समें आप यहां क्या कर रहे हैं दोर, हम नहीं, आप वही करने आया है, जो करने आते मुझे पता है, आप क्या करते हैं किन्तु आप ही बता दीजे, क्या क्या करने आये थे? साधना यहा? हाँ यह अननास? वो ब्रह्मन करने से भोजन पचता है ना? तो क्या पता? ब्रह्मन करने के बाद मुझे तुनय गूप लग जाए इसले अननास साथ में लियाया, हाँ? मुझे दटा के बाद में अच्छे अच्छे तो तो क्या गुरू है? जाओ रखमन करो हाँ आप भी करो क्या करी? बही जो करने आये थे क्या करने आये? साधना गुरू वो हाँ साधना करने आये थे तो चले ब्रहुंद' प्रणाम अई अई कर दो कर दो लाह कि दो कर दो कर दो अब मैंने क्या दिया है और ने नहीं देती हो कल तूने बर्गत के वरिक्ष के नीचे जाकर अनानाज रखा था हाँ रख दिया था शादा से पूछो था और सोने तो मुझे हमसे क्यों पूछ ले हमें क्या बता हम तो आराभ से सो रहे थे मा मैं वहाँ गया था और मैंने अनानाज बर्गत के वरिक्ष के नीचे रख दिया था ठीक है अब मुझे सोने दो बहुत नहीं डारी है मैं आधी राती तक जाकता रहा हूँ सोता ही रहे तो एसी सोता नहीं रहता न तो हमें बाबा गंगु केहन की साइता की आवशकता होती है ने हाँ ठीक है त्स अर्युव यह भी कोई बात होती है मनी सुबह भी ठंग अखे हुई नहीं के बुढ़ ने अठा के काम पे भेज दिया एक दर्ती पे वैस नहीं नहीं आती और इस बुढ़ ने हमें सोने तक नहीं डिया मनी मैंब भीड कायक यह सबस्क्राब यह भादागल करता था क्या है तुम कौन हो भाई? अरे मूर्खो, किस गिरह से आया हो? हम? हम तो इस ही गिरह से हैं? कभी मानुस्य नहीं देखा क्या? मैं तू से गिरह क्या प्राली दिख रहा हूँ लगतो है ताहिरा है अरे हम कल ही पैदा हुए है हमारा कोई नाम नहीं है और हमारे पितासरी हमारा नाम करान करेंगे ना अच्छा, चलो अपने पिता-जी का नाम हमें बता दो अरे गधो, किस प्रकार की बात है कर रहे हो? जब हमें हमारा स्वायम का नाम ग्यात नहीं तो अपने पिता का नाम किस बात दी बिजित होगा? isani कि तुम्हारा जनम कहा हुआ तुम्हारा जनम इस्थान कहा है बताओ हमने जिव अपनी आखे खोली तो स्वयम को बर्गत के पेड के नीचे पाया तेर्गत के नीचे है तो नहीं तो नहीं तो शम्चान रात के पास है वही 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 मनी ऐसा प्रतीत होता है कि बस समझ किया समझ किया तुम आवश्चे ही असब के कह रहे हो हमें मिच्चे आवासी कर रहा हूँ इजरा आउ इजरा आउ नहीं यह तो कोई संकाशेश नहीं बची यह तो अपने गुरुवर का ही पुत्र है हमें ग्यात है कि आपके माता पिता कौन है चलिए चलिए हमारे साथ चलिए हम आपकी उन्चे भेट करा देते चलो अखी आपके हमने गउसद ने कहा था हमारा जन्न में तो आज ही हुआ है हमें कोई मंतर ग्यात नहीं हम पिसी को पर्फ्वी नहीं कर सकते अड़े मनियत असे तो अज़े उसे तो प्रतिसत विश्वास हो गया यह हमारे पुट्य को है आप हमारे पीता से परिशिद है, हमें बताए ना, कैसे लिखते हो? उबेकुल आपके सदश है, आपकी परती रूप, उनकी उचाईब, आप उचाई से तनिक आजी है अवर्शिय होगी, पीता है हमारे, हमारे जनम तो आज ही हुआ है परती रूप, और डूप, वर्शिय है, के अभी हमारे जनम तो आपके सताची है ये हाथ की गाए समान माता है उनल, उनल, एमें नीचे होगी, प्रिशिय होगी आजो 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 आए कई काई दूं? क्या है ये? गुरुजी, क्या नहीं? पूछे की कौन है ये? पूछेने की क्या होशकता है? हम बताते हैं, गुरुजी. आपका पुत्र है ये? आपका पुत्र है ये? आपका दूंगा, पिताश्री. आपका दूपड़। नहीं नहीं! आप इने ध्यान पूरवगे लखिये! इनके नए नक्ष और सभी लक्षर सभाव आपकी ही सद्रिश्य है इने शही हमारे पुत्र है इस वामाता सी! इन शही जपग गया? अरा पुत्र अरे! मैंने क्या किया? मुझे क्यो मारे हो? तयार तोर हो जाने के लिए! आज तुझे कोई नहीं बचा सकता! मैं तुझे नहीं छोड़ोंगी! अरे अमा! ममा अमरी! गुरुवर और गुरुमाता को पुत्र की प्राप्ती हो गई है! ग्या थे! शिफ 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 तो इसमें मेरा क्या प्राप्त है? जगकर उन्हें मारो, मुझे क्यो मार रहे हो? गुरुमाता के कहने पर गुरुवर ने शम्षान में जाकर बर्गत के पेड़ के नीचे पपीता रखा था! और बाबा के चमतकार से उन्हें पुत्र की प्राप्ती हो गए! पुत्र प्राप्त हुआ है या रिक्षी से आम टपका है? क्या उफास कर रही हो तुम भी? ऐसा कभी संभव हो सकता है बहला? यह सब बाबा गंगो गहन के कारण संभव हुआ है! हमने भी आपको अनानस दिया था ना और कहा था बर्गत के पेड़ के नीचे जाके रखना अवश्य दिया था तो? आपने रखा नहीं रखा ना रखा था शार्दा तो पेरा में पुत्र की प्राप्ती क्यों नहीं हुए मुझे कैसे ग्यात होगा कि तुम्हें पुत्र प्राप क्यों नहीं हुआ जाकर अपने उस गंगु पंगु चंगु बाबा से पुछो जाकर उन्होंने आवश्य कोई दूशित फ़ल दिया होगा बाबा गंगु गहन असत्य नहीं कहते तू असत्य कह रहा होगा रहेम H मतलों आपके जासा ही होजाएग उसली नहीं कौन से पत्ती हमारे घर में प्रोष कर गई हाँ अविश्य यह कोई पाखंडी है हाँ कप्ति हाँ जो हमारा पुत्र होने का ढूंग कर रहा है इसलिए तो आपका पुत्र है गुरोजी देखिये गुर्ष अरे बंगर के वृष्ट के बीचे पपिता रखने से पुत्र उत्वर नहीं होता है देखिये निकाल देखिये छोड़ माता सवामी कुरेता इसलिए पुरी सोमी पुरी जबहो यह हमारा पुत्र है और आप हमारे पुत्र का त्याग कर रहा है हाँ हमारी शद्धपर अविष्वास दिखारा है आप हमेरी पुत्र का टिया है नहीं मता आप छोड़कर बद जाएं मता, कितने गढ़र परीश्रम से हमने आपको पाया है मता नहीं मता रुकिया मता गुरू बाता नहीं पूत्र नहीं, अब हमें रोकने का प्रयास मत करो हमारे स्वामी हमारे प्रभू का हमारी शक्त अपर इसंदे हैं अब हमारे जीवे तरहने का कोई नहीं आपको अधिकार! अब इतर्ती माता! अब इतर्ती पढ़ जाएकी गुरू माता उसमें तभाजाएगी! जुची जीए! शान वरुन बाला! शान! हमें स्विकार है! या स्विकार है स्वामी! ये जीव हमें पुत्र हुरूप में स्विकार है! हमारी सौगन? आपकी सौगन! हाँ हाँ! पिजाजी, आपने में स्विकार कर लिया! स्वामी, आपने हमें समय रहते रोग लिया! आपने ता हम आप दोनों से पिछड़ने के असर है, पीड़ा में डूप चाते! हम मुख दूप चाते! आपको भी उतना ही दारोर दुख होता चितना हमें! हाँ हाँ! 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 पिजाजी, आपने में स्विकार कर लिया! अरे इस भांदी हमारे गले मत पड़ो! कैसा पचित्र जी भीगी? आपका पुत्र है जी रोजी! पिता स्री, आप एक कार्या कीजिए! अब यह अमारा नाम करन नहीं हुआ है! आप अमारा नाम रख दीजिए! हम पड़ा मर्श देख भुरुची, इनका नाम होना चाहिए! क्या नाम होना चैरे? लंपता चारे! लंपता- नहीं, मनी, लंपता चारे नहीं! अरे बरगद के पेड़के नीचे से प्रकट हुए थे, इनका नाम होना ची भरगदा चारे! बरग्रार नहीं दनी, ये बच्चा पपीतरी के फाल ते परकट हुआ है, इसका नाम होना चाहिए पपी इताचारे नहीं नहीं पूत्रो, ये भी बहुत छोटे हैं न, इनका नाम छोटा चारे ही श्रेश्च होगा तो क्या कभी बड़ा नहीं होगा ये शिन्ता ना करें प्रफू, जब ये बड़े होंगे, तो इनका नाम परिवर्थित करके बड़ा चारे रख देंगे. यूपुत्री, आपको ये नाम रुचिकर लगता है ना? बहुत ही मदूर नाम है. दू पिताशी, आपका क्या बिचारे? हमारा साथना करसा में को रहा है. हमें भी साथ ले चलिए, पीता जी. हड़ी, हड़ी, हड़ी. माता, पीता सी जा रहे है. रोख योगना, हमें भी साथ जा रहे हैं, माता. आप आप शांत हो जाएए, शांत हो जाएए, आपके पिता शीरी साधना के लिए के लिए के लिए शीकर ही लोटाएंगे मैं आपको बाद में लेचलेंगे ना अब भोजन को जयान केंदरिद कीजी चली बोजन कटीजी चली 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 चारदा हमा यदि तुम दोनों को मुझ पर बिश्पास नहीं है तो जाकर अपने बाबा से दूसरा फले कर आओ मैं अपने प्रांट संकट में डालकर आज रात्री पुने उसे उस पेर के नीचे रख कराऊंगा वो बाबा तो अपना डेरा तंबू उठा कर चले गए चलो अच्छा हुआ चारदो अमा कभी बरगर के बिश्की नीचे पपीता और अनानास चखने से बुत्र प्राप्त होता है बला तोरा अन्द बिश्वास है देखा देखा अमा महान बाबा गंगु गहन जो एक ही रा अमा अज इनके कारण हमें पुत्र रत्न की प्राप्ती नहीं हुई और आप दादी बनने से बंचित रह गई तेरे दूार खढ़ा है जोगी जो है तेरा अप्रेण रोगी क्ष marin दूञोँ देवी नई खोलेंगे नई खोलेंगे नई खोलेंगे वित्या तंना दाह्त करदीया है हमने जो इतना द्वार विदारक आप की सब्दारक हमसे प्रेम करते हैं तो अब यह आपका पुत्र कहां से आ गया है यह समझार यहां तक पहुंच गया दिवी सवधामनी हम क्या बताएं आपको बतानी कहां से धोंगी टपक पड़ा हमें पुता कहने लगा आप चिंतिता हो हम शिक्र इस समस्या का समधान निकाल लेंगे अब अबस बार खोड़ें हमें अश्यरी नहीं जिस तरह आपकी हरकते हैं ना जाने इस नगर में आपके क इतने पुत्र खेल कूद रहे होंगे हां वो तो है परंतु हम शपत पूरव क्या सकते हैं कम से कम ये पुत्र हमारा नहीं है वो तो हम बरुन माला का मन रखने के लिए बर्गत के विर्ष के विशे पपिताय रखाये थे हम बहुत दुखी हैं अब तो हमें दर्माजा कदा पी नहीं खोलेंगे हां देवी सब्धाम में दुआर खोलिये हम आपके कंदे पर सर रखकर अपना दुख कम करना चाहते हैं तनिक विश्राम करना चाहते हैं तुम यह यह किसे क्या करते गुरूजी इनोंने हट्य पकड़ ली यह आना है तो हम आपके बढ़ापे में आपके अभिलासा यह द्वार खुलवाने की है ना अब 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 यह प्रियास दो यह कर रहे हैं चलिए हट जाए यह क्यों आठी है जारै जारैए बुल में बुल करे हुआ है यह अप्पिताजी हमें माता मिल गई हमें पिता भी मिल गए और आपके कारण हमें बहन भी मिल गई कितनी सुन्दर है हमारी बहन आपे नहीं यह यह तुम्हारी बहन नहीं है छोटु जारे यह तो फिर ये देवी कौन है मैं बताता हूँ ये सौधामी नहीं देवी है ये तो हमारी हमारा कहने के ताथ ये है मुझे नगर की राजनर्तकी आप तो कह रहे थे कि आप साधना करने जा रहे है कि अवश्य वश्य वई हूं करने आये थे आथा करने जा रहे थे तो फिर आप यहां inके कैसे वो क्या हुआ कि हमारा दौर बाहर से बंद हो गया और हम सहायता के लिए पुकार रहे थे तो हमारी पुकार सुनके यह यह आ गए और आपने हमारी सहायता इस तरह से गढ़ी तो फिर इसमें इतना खुश होने कि क्या बात है देवी सोधामनी प्रस्तान करना था ना तो हमें भी साथ ले चलिए हमें भी सिखाईये साधना चोटू चारे आप बालक जब आप व्यस हो जाएंगे तो हम आपको साधना की प्रखिरिया समझाएंगे चलो अब घर चलो जाएंगे और फिर दोबार इस द्वार पे कभी मताला हां वो इसलिए कि आप समस्या सुलज गई है ना इसलिए चोटा चारे अब तुम तुरंत यहां से घर की और प्रस्तान करो परण तु हम अकेले कैसे जाएंगे जैसे हम जाते हैं आप तो बड़े हैं और हम बालक हैं हम आपके साथ जाएंगे हमें दफार जाना है अंबी जाएंगे नहीं हम भी जाएंगे साथ में अबने कभी रास दरबार दिए राक धर निगा ने बालक का जाना वरजित है जुदा चारे हैं अब यह बालक को जब बड़े हो जाओगे तास्चातले चलेंगे नीटे रहा है बुन्देगी दिखाँ चलो चले गुजी जी गुड़ी जी ठ्रणाम आचारे महाराज कृष्ण दे राए महाराज कृष्ण देव राएकी ग्राज कृष्ण देव राएकी ग्राज कृष्ण देव राएकी ग्राज कृष्ण देव राएकी ग्रुवार जी आजकल समस्त विजनेगर में चर्चा है की असत्य है महाराज कि लोगों को वेर्थ प्रदाफ करने के अातिरी दौर के कारिया है ने महाराज वो मुरून माला को प्रसंद करने के लिए हम वो पपीता बरगत के निची राप कता है अब अब मतर्य हें वो पीते से बहला कोई बालक उट्पन होता ने परगर्द का पेड़ बालक पफिता क्या कह रहे हैं आप हम समझ नहीं पा रहे हैं महाराज अभी आप कह रहे थे के समस्त विजय नगर में चर्चा है कि आप भोज की चर्चा है भोज आप अगरुवा हमने सुनाय कि आप ने किसी भोज का आयोजन किया गुरुमाता स्वयम आये थी महाराणी चिन्ना देवी और महाराणी तिरुबलंबा को आमंत्रित करने के लिए तो फिर ये पपिता और बालक कहां से आ गए हाँ भोज है ना महाराज तो भोज के लिए हमने पपिति को आमंत्रित अब बालकों को हम अंत्रित किया है। गुरुमाता ये भी कह रही थी कि इस भोज का आयोजन किसी विशेश प्रयोजन से हो रहा है गुरूर तो हम जानना चाहते हैं कोई शुब समाचार। महराज आप तो भली भांदी जानते हैं कि वरुनमाला हमारी धरम बतनी है तो हुजे नेगर के सुरक्षा, उन्नती और विकास के लिए वो बहुत से वरत रख लेती हैं अनुष्ठान कर लेती हैं तो ऐसे कोई वरत रख लिया होगा और ईश्वर ने उनकी मनों कामना पूर्न कर दी होगी तो रख लिया भोज अधफद, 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 अच्छनत प्रसन्नता का औसर होगा, हम सब अरिवार अवश्य पदारेंगे अगो भाक्य हमारी माराज मंद्रीवर, माराज, आज के दर्बार की कारवाय आरंप की जाए जो अज्ञाशि donut महाराज म्हाराज हम यह कर रहे है मुट हुआ है? वी मुट हम यहां किया कर रहे हैं? अरे हम यहां के महामंत्री हैं? जबी आपको कुछ बोलना है तो आप बोल लीजिए हम छुपू जाते है महराज, हम यह कहना चाहते थे कि तुरंद घर जातूँ जी, घर जा, तू, नम आप से नहीं, उससे कहे रहे गुरुर, आप बड़े, आप मुझे तुम, घर जा, बोल सकते हैं, फिरंद आप मुझे घर क्यों भीजना चाहते हैं, जरबार की कैरवाई तो, अभी अभी आरम हुई है, गुरुर, आपका स्वास तो ठीक हैं। जी, जी, जी महराज, हम, हम स्वास्थे, स्श्थे यह जो हो अपना है खाय के रहा हैं टृब कर दो कि अए गृट्ट यह एला मैं! मैं कहा हिल रहा हूं आचारे? वो तुम्हें सांस नेना हूं तू नेरा पेठ हिल रहा है गुरूबर क्या हो रहा है आपको? तेरती नुए तेरती नुए पेट रूपर्ड़ रिजिट रवेपद्ट राइड़ रहा है पाईयो, पकड़ो इसे समीव पाताना अंभादा अपने न्त्रों की सक्ती से भॉच्प कर देंगे میں भॉच्प कर दोंगा अब तक इसका पिता किसी को भॉच्प कर नहीं पाया पुत्र बस्प करेंगा अधिए पिता का दॉच्प अधिश दिया से ना घर जाने के लिए समा करें, अमसे ट्यूटी होगे, पिताश्री पिताश्री? पिताश्री? पधाई हो, अचारे? गुरुवर, कौन है यह बावर? यह आपको पिताश्री कहकर संबोदेश क्यों कर रहा है? हब आप अप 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 तो यह गुरुवर का पुत्र है जिसके बारे में अमोर शार्दानी बताया था अप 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 Ⅱ अप